नमस्कार विकली एग्री ओवर्वियू में आपका स्वागत है सबसे पहले आप सभी को दिवाली की शुब कामना है पिछला अपता एग्री पैक के लिए काफी शांदार रहा है हमने देखा एग्री पैक के अंदर के कच्छी कासी प्रॉफित बुकिंग आते वे दिखाई दी कुछ कमोर्टी जैसे सोया बीन, हल्दी, जीरा इनमें तो हमने प्राइजस को स्टेबलिटी इसके साथ पॉजिट के साथ मार्केट बंद होता हुआ दिखाई दिया पैंसल सो बीस पे मैंता ओल रेंज बाउंड था महीं कॉटन कंप्लेक्स के अगर बात करे तो बड़ी तेजी के बाद कॉटन के अदर हमने एक परसिंग की गिरावट आते वे देखी गवार कंप्लेक्स के अंदर अच्छ काफी ज़्यादा एक्टिव है जिसके चलते हमने देखा कि गवार सीब में सवाचार परसिंग की गिरावट और गवार गम में साड़े साथ परसिंग की गिरावट के साथ मार्केट बंद होता हुआ दिखाई दिया यह अपते में वहीं मसालों की अगर बात करें तो अल्र अगले अपते की अगर हम बात करें तो अगला अपता काफी इंपॉर्टन रहना है एगरी मार्केट के लिए क्योंकि हॉलीडी का भी माहूल के बाद मंडिया ओपन होते भी दिखाई दीगी तो सबसे पहले सोयाबीन की बात करें शॉट कवरिंग के चलते मार्केट में जो तीजी है वो कायम रह सकती है 5650 के टारगेट के लिए सोयाबीन बाय और ड्रॉप रखी है वहीं कैस्टर में लॉंग लिकुडिशन हुआ है 6400 से 6400 का रींज रहेगा 6400-5450 के करीब हम कैस्टर लेके चलेंगे 6400 का ओवराल टारगेट रहेगा CPU के अंदर थोड़ा स्टे अवे रही है क्योंकि इंट्रेशन से अपडेट सानी काफी इंपोर्टन है जिजन से गिरावट है वो और बढ़ सकती है जो 1090 तक का लेवल CPU में वहीं Refine Soya Oil में 1210 से 1215 का एक रींज देखने मिल सकता है मसालों के अंदर हल्दी के अंदर शॉट कवरिंग है 7500 के उपर काउंटर स्ट्रॉंग रहेगा जो कहिना कहीं 7750 से 7780 का लेवल दिखा देगा जीरे की अगर बात की जाए तो 15200 के उपर काउंटर काफी स्ट्रॉंग है जो कहिना कहीं 15200 के उपर होल्ड होने पे 15500 तक का लेवल दिखा सकता है बढ़ दियान रखिए 870 के उपर पहुँच चुकी है धनिय की अगर बात करें तो 8500 का लेवल तोड़नी पा रहा है मार्केट में थोड़ा भी पुल बैक अगर 7750, 7780 के करीम मिले लेके चलिए इमिडेट हडल 8200 का रहेगा वहीं गवार सीट गवार गम के अंदर लॉंग लिगूरेशन कंटीन्यू है प्रेशर और भड़ता हुआ दिखाई देगा जो 6400 से लेके 6300 तक का लेवल गवार सीड में और 10800 तक का लेवल गवार गम में देखने मिल सकता है मैंथा में भी 930 से 960 का जो दाइरा इसी दाइरे में मैंथा होई ट्रेट करता हुआ दिखाई देगा महीं कॉटन कॉम्लेक्स के अगर बात करें तो कॉटन में अभी भी शॉर्ट कवरिंग कायम है पर थोड़ा पूल बैक जरूर बनता है काउंटर पे 32,000 के करीब मिले तो ही नई लेवल 32,000 से 31,600 के रेंज में अगर बाइंग करते हैं तो सेफ जोन रहेगा 33,500 का लेवल तोडने पे ही नई तेजी बनेगी RSI 82 पे होने की वज़े से हम ये पुल बैक एक्सपेक करके चल रहे है कॉटन सीड ओल के के अंदर भी हमने फ्रेश सेलिंग बनते वे देखी है प्रोफिट बुकिंग कायम है जो 2480 तक के लेवल दिखा सकती है वहाँ पे आपको बाइंग करके चलना है और लास्ट में अगर हम कपास की बात करें तो कपास के अंदर भी ओर वाट जोन में है एक पुल बैक देखने बनता है इन ओल अगर हम बात करें अगले हफते की तो कॉटन कॉंपलेक्स में बाइवन ड्रॉप मसालों में बाइवन ड्रॉप सोया बील कैस्टर में दोनों में तेजी जबकि गवार सीर गवार गम में आप लेंच से बचके चलिए धन्यवाद